लास्ट पिर्सोड में हम नेपाल का एक बहुत खुबसूरत विलेज गांद्रुक पहुचे थे जितना पहुचना यहाँ मुस्किल है उससे भी ज्यादा मनमोह किये गाओं है जो लगब 6600 फीट हाइट है फ्रॉम सी लेवल और फोकरा से अल्मोस्ट 55 तू 60 किलो मीटर के आसपास है वैसे गांद्रुक अपना अनापुर्ना रेंज के लिए फैमस है क्योंकि आप यहाँ से अनापुर्ना पीक माउंटेंस देख सकते हैं जैसे मांट अनापुर्ना, मांट मचापुछारे, गंगापुर्ना और मांट ही हुन्चुली की चोटिया गाओं से देखी जा सकती है जो की बहत मनमोहक है वैसे जब हम यहाँ पहुँचे थे माउंसुन के सीजन में पहुँचे थे और बारिज भी हो रही थी जिस वज़े से हमें यह सब पीक माउंटेन नहीं दिख सके और आप यहाँ से अरनापुर्णा बेस्ट केम तक ट्रेग भी कर सकते हो और गांदरुक को गेटवे टू अब लोग पहुचे थे गांदरुक और देखो तो भी हानक बारी सो रहा था रात में अपरोड कर गया हम लोग साड़े आठ बजे लगबग साड़े नोव बजे पहुचे होटल आते हम लोग साड़े नोव पॉने दस हो गया साड़े 10-11 बजे लगबग खाना खाए उसके देख सकते हो नजारे देख सकते हो इस कभी भी आप आते हो यह ओबिट प्लेस है ज्यादा लोग यहां पर आते नहीं है लिद्ग कुछ लोग मुझे सजेस्ट किये थैं नहीं सजेस्ट कुछ नहीं किये थैं इसके चलते आए ये बोला कि पोखरा मेरा प्लानिग था गाहं इह भिलेज लोग जो सकते हो यहां पर अभी मामुसुन में vanille Brothers लुट्रा हैं राश्व कयुक्त 네 यहाँ पर बस स्टॉफ है यहाँ पर बाइक पार करके यह गाओं आप लोग को ऐसे मिलेगा उपर चढ़ना पड़ेगा यहाँ दोको बस लगी भी है और अन्नापुर्णा रेंज हिमालिया रेंज और साफ रहता तो आप लोग को स्नोपिक माउंटेन भी दिखते हैं पर हलक करो और वैसा कुछ है एक दो गाओं है गाओं से भी वही बस भी आपको दिखेगा एक जगह यहाँ भी आप लोगों को दिखा देता हूं देख सकतो यह पाहार को भाई अब भी हम लोगए है यहां नास्ता करने ब्रेकफास्ट करने चाय यह पूडी है यह पूडी में देखके मुझे बट मैं जब तमिलनाडू में पड़ता था उसका याद रहा रहा रह कुछ बटूरा मिलता था सबजी है अंडा बॉइलंडा उंडा का भी कलर तूलो थाते हैं बताई सी टेसकैसा निकलेंगे बाहर का मुसली गिला हो रहा का रहा है सु मुखा हो मौनलल ऑल तो इसके पीछ्चे ह Sangiri Hag 관럼 यह थे जापलो क्लेंडर में और यह फीर पहाड देखू गदरा ऑर यह है है और यह है अभी इसका पीछे है वह अभी नहीं दिख रहा है यह वाला यह वाला नहीं दिख रहा है इधर जितना ओटलेट बहुत टोटल है वही हो गया कि हम लोग लेत मौसब में आगा है अक्टूबर में आओ तो यह पूरा दिखेगा आप लोको यहां से पूरा स्नोपिक मौंटन वहिए अप लोगको हो अलका लका दिख रहा होगा कोई दो और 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 एक लीच है यहां पर गईंटो जो होटेल में रुके हैं कलाइस होटल है यह और यहां आप से हम अभी उसका हम लोग छ़ट में आगया है और च्छत से देखो भाई नजार देखो क्या भाई क्या हाल है देखो ओसम चछत से ही देखो क्या सुन्दर लग रहा यह है गंधुरुक ब्यूटीफूल ब्यूटी ऐफ गंधुरुक देख सकते हो और कितने सारे होटल यहाँ पर देख सकते हो और भी है बहुत अच्छा अच्छे होटल आप लोग को यहां मिल जाएंगे रुखने का कोई दिक्कत नहीं है तो कितने उचे उचे पहाड है देख रहे हो कि सो भाई देखो सारे लोग हम लोग ऐसे रेड़ी हो गया है देख सकते हो निकल रहे हैं अब बारिस कम होने का नाम नहीं ले रहा है बारा बज रहा है अब और लेट नेगा कल भी मौसम ऐसे ही दिखा रहा है रुक के कोई फैदा नहीं वाक करके अभी हम वहां नीचे जाना पार्किंग में यह है गांदुरुक होटल के लास दो को इधर है गुडूंग होमिस्टे बागी फिर आपका इधर है ऐसे रास्ता है ऐसा सिवड़ी है देख सकते हो इतना लगेज लेके कल चड़ना बहुत अप हुआ था भाई कैसे चड़े था रात में हमी लोगों को पता हुँआ है ठीक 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 है धन्यवाद थैंक यू ठीक है नितेश है दोखो स्ट्री स्ट्री नमबर 3 है यह इसो सिघी बना हुआ है स्ट्रीट नमबर बांट टू थ्री देखों है ने यहां लिखा हुआ है बागी यह होटल का नाम सब क्या क्या है होम इसके होटल है देंक डावा हुआ वह कर रिस ओरो farming की वान बानते बारिश देखर और मुश्ला धर बारिश हो गया और मुश्ला धर बहुत जब जब इकुछ पहाड भी नहीं दिख रहा उदर उदर हम आपलों को दिखा रहे थे पहाड उदर है ऐसा है कुछ नजारा और मुझे पता नहीं था नितीज का भी यूटूब चैनल है नितीज यूटूब चैनल का नाम बताओ नितीज सुराओं करके मिल जाएगा नितीज सुराओं करके नहीं मिल जाएगा आपको भाई का भी ब्लोग देखना मैनत कर रहा है पुरा पहले तो बीच में थोड़ा सा बंद कर दिया थे पर आप सुझा करेंगा ठीक है ठीक है तो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दे देंगे लिंक देंगे जाक एक बड़ चिक कर लेना बाकी फोड़ास हम लोग सोच रहे हैं पानी धीरे हो तब निकलेंगे भी इतना पानी में ना भाई भींगा देगा सही बात है क्या कि कपड़ा कल भी भींगी गया था हलका हलका उपर वाला पानी घुसी जाता है अगर बारिस हुई है अभी भी बारिस हुई है एक बजे के लगभग हम लोग निकल रहे हैं आज लेट हो गया गंद्रुक मस्ट भी जी प्लेस है आप लोग जरूर आना मुझे बहुत अच्छा लगा अगर मौसम ठीक रहता तो यहां एक दिन और हम लोग इस्टे करते और बाइक से और उधर वोला पाहड इधर आप लोगो दिखाए थे उधर जाते हैं पर क्या हो गया कि भाई कुछ दिखेगा रही नहीं तो फिर क्या फाइदा कि रास्ता देख रहे हो मुझे वाइजर हटाना पड़ेगा भाई मुझे सब डबल डबल दिखे रहा है गधे लोग है भाई गधे लोग जो आठ दस किलोमेटर का यह ओफ रोड है ना बहुत खरतानाख है बहुत खरतानाख अब भी तो कुछ नहीं पर्थर वाला एरिया है फिर मड़ वाला एरिया है आप लोग को मिल जाएगा इसमें अभी दो कुछ ऐसा वाटर क्रॉसिंग भी हभी वाला अभी यह सब पानी रहा वही वाई उसी में जाके मिलेगा और वाटर क्रॉसिंग बहुत ज्यादा हो जाएगा सब जगह का पानी कल से जो बारिस हो रही है मुझे तो अभी डर लग अब भाई सहाब लाराते हुए जा रहा है आप आसे अच्छा बत यह है कि हमें उतरना है कल रात में वाला जितना ओफ रोड था और हमें चल्हाना था वह तो बहुत भ्यानक था और सोचलों यहां कि लोग जो बस चलाते हैं भाई कितना उनके पास जिगर है और उससे प्रपिश के लिए जिगरा चाहिए भाई जिगरा क्योंकि ऐसा रास्ता है अब नहीं तो तब पल्टी ऐसा इस टाइप से हैं पर इन लोगों को आदत हो गिया है इसलिए हम लोग भी एक महना रहे गहां तो हम लोग को भी आदत हो जाएगा फिर यहां पर दखो रोट कैसा क कि बाप रे बाप हो भाई सहाब क्या गजब का पानी किर रहा वहां से ऐसा इसा चोट वाटर क्रोसिंग तो आपको बहुत मिल जाएगा कि हो भाई चलो पत्थर भी असल बत आगी है ना बैबैक है उसका बाइक ही ने बढ़ रहा है अब चलो भाई दिख तो ही रहाता है पर पार हो जा रहा है वह एक स्पल शोटु छोटु वह मेरा कमाल कार दे रहा वारना कल रोगना लीच जो केच्वा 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 नहीं बोलेंगे उसको जोग जोग से बहुत ज्यादा परिसान्त है चार वार तर्लों एक बर नीटेस के उपर चढ़ा तीन बार नीतीस करता था और इसका भी एक प्रब्लम्न नया प्रब्लम की क्या हो रहा है कि गेर में कल में बोला था कि start नहीं हो रहा है तो अब हो रहा है कि कल भी स्टार्ट था न्यूटल करके लितिंग मुझे बाद में पता चला कि न्यूटल करने से वह हो जा रहा है स्टार्ट देखो अभी तक तो भाई रास्ता में बोलेंगे ठीक है अब मैट वाला एरिया जो आएगा ना पूरा कादो एक फीट जैसा मतलब आपक कादो एक एक दो दो फीट जैसा वह सामने कौन गाउं दिख रहा है वह तो मुझे नहीं पता दूसरा कोई गाउं है बहुत अच्छा लोकेशन दिख रहा है कि क्या यह लोकल लाइफ रहता भाई आप लोग महाना अनसान लोग है भाई जो आप लोग पहाड़ी लोग है में जो लोग रहते हैं कि बहुत महेनती होते हैं यह बात है देख रहो चाहन कैसा यह वाला अभी तो हम लोग उतरना इसले चलो ठीक है अगर मौसम ठीक रहता है तो दो-तीन हम लोग और जगह विजिट करते आना पुर्णा बेस केम दिखता है मतलब दीदी बता रही थी थोड़ा सा अफ्रोड करके जाना पड़ता है कि अब हुआ है कि अब बहुत चड़ाई है चड़ाने में आपको हालत खराब हो जाएगा कर अम लोग दिकत तो नहीं हुआ कहीं लेकिन है अच्छा खासा ओफ्रोड है भाई पानी भी अभी उतर रहा ना तो जिसके वज़े से हम लोग तो चलो धीरे-धीरे करके निगल जा रहे है कि देख रहे हैं पानी कैसा है अब भाई साहाब थोड़ा दूर रोड बना हुआ है यह सिमेंटेड रोड वस यह दिखाने के दात है वो सुने होना देखो भाई क्या आप नजारे हैं यहां के देख रहो कि बहा कमत ले जाना भाई कि दो तीन वाटर क्रोसिंग है जो बहुत है भी है उसी का वेट कर आएगा भी थोड़ा देरी के बाद आएगा तो आज बहूत मन से निकलने का मन नहीं था क्योंकि डर लगरा तो बहुत ज़्यादे लेकिन हीमत हुआ अभी बाई चला रहा हूं तो फीर लग रहा कि अच्छा हूआ जि coming ली गया क्योंकि रुक के कोई फाइदा नहीं था कहीं जा भी नहीं पाते हैं रूम में बैठ के करते भी क्या कर टाइम हम लोगा पंसार दस दिन का बनाया तो वहीं लेट होता देखो इतने बारिस में गांच वगेरा कैसे गिर गाए पीड़ को कभी भी हम लोग चल रहा है तो कभी भी कुछ भी हो सकता है बताने ही सकते कोई पत्थर उपर से गिर के आ जाए कोई पेड़ गिर जाए बड़ा पेड़ अ रिस तो है भाई बारिस में गई दो कितना वाटरफोल आप लोगों को दिखा रहे हैं कि अब छोटा-छोटा वाटरफॉल वी बड़ा वाटरफॉल बन किया है एक देख रहो है यह वाटरफॉल देखो भाई किसा उपर से गीरर और पानी का दार देखो कैसा है इस टीछ पानी नापने के लिए कि इतना गड़ा है देख सकते होगा अब कि मैं पानी नहीं है मनद गड़ा नहीं है अब अब मेरी बारी है यह वाला रिवर क्रोसिंग पार करने की चलो वाटरफॉल भ्यानक दिख रहा है यह तो कुछ नहीं है अगे तो और भ्यानक है भाई अंजू होटल है रेस्टूरेंट खल यह लोग पढ़ रहा तापका होटल है जी अनुछ पढ़ रहा था अंजू को हम बहुत है अन्जू लिखल है कोई होगी अन्जू अब यहां तो और टफ लगता है क्योंकि भाई देख रहे हो रास्ता मलाइक अप्ता चलो क्या करें आये हैं तो इसी में चलना पड़ेगा बारिस के तो भाई चलो हो गया है कि वहीं डायलोग याद आता है यह रास्ता है कि बाबा सीर भाई बस भाई केच्वा मत केच्वा बलते हैं जोख मत चीपकना भाई पता चला खून उन्चूस के खून चूसने लगा अंदर अंदर पता है यह बड़ा सफूल यह बाद यहादा रहां का जो भी का शाप करो का नकू करूं कंश्य में पार करो किώ को तब से में रिकॉर्डिंग किया जा रहा हूं रास्ता कूछ अईसा है कि तो भाई यहां तो और खर्तर है तो भाई रास्ता है यार कोई फागल परनी होगा जो ऐसा हम लोग जैसा जो आता होगा ऐसे रास्तों पर भाई बहुत नीचे खाई है कि चलो और भाई इस सेट मत्रा इस सेट चलो इस सेट से चलते हैं भाई देख रहे हो कैसा लेंट स्लाइट सब हुआ है यहां देखो पार हो जा भाई जल्दी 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 छोटू पार हो जा बहरी गुल्ड यहां कि इधर से चला जाए चलो है अ तक कि Iस को अच्छल बातमर हो हमलों का घर तरह Гणा अट इमक्रा मेखते टा जो बहुत सिलिप करता है हो मिटि करता है ऑब आई अ पक्का है कि हम भी गेरता है सब गेरता और फिर बहुत दिकत होता हमको पर लब जो टाइम अभी हमको लग रहा वो डबल लग जाता है गाड़ी सब यहां का है पेड़ गेर गिया क्या पेड़ गेर गिया है पेड़ गिया है है जिल्व अपनी बाइक ही यह तो पैदा होना चाहिए गया चोटा साइट से निकलने का कि अधिए कि दुवत सारे लोग यहां रुके हुए है कि बहुत ज्यादा यह का विना अधो लोग नगे रहा है कि हुआ फारी बनतलों दोड़र या пой थे पार जाएगा लोग धाना यहां पर पानी का फ्लो है ना अपि लोगो बता नहीं सकते हैं वह यहां कि गाड़ी पी ड़ी रुखा हुआ है उपर मैं गाड़ी भी भी लोग है इदर एक तो उधर है पर वो लोग पार हुआ है कि नहीं वह वो चीज नहीं पता पर देख लोग फ्लो देखो पानी का भाई कैसे होगा भाई कैसे के लिए है के लिए है प्लाक के लोग एध है 湘 है कि अधनी कि अधनी का गवर लोग जाओ कि अरुशवाय को लोग जो एक अरुशवाय का का फिर दो वोग रख़ टेख लोगया का नहीं हुआ है